ओम महागणेशाय नमः। ओम गं गणपतये नमः। Ganpati uvacha astrology से मैं astrologer professor doctor A K Chaubey आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। मित्रों नमस्कार। मित्रों मैं हाजिर हूँ आपसे चर्चा करने के लिए। चर्चा का विषय क्या है, मैं कुंभ राशि के लिए दिसंबर 2022 का राशिफल बता रहा हूँ। देखिए देखिए मैं ऐसी राशि पे आ गया हूँ, कुंभ राशि जो कि दिसंबर की विशेष राशि है, यानी अभी नवंबर के एंड से लेकर के दिसंबर कुंभ राशि, अब दो राशियां हैं, उनमें से एक कुंभ राशि भी है। कुंभ राशि बहुत जबरदस्त लाभ पाएगी। तो देखिए कुंभ राशि वालों ध्यान से सुनिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, कमेंट में गणेशाय नमः लिखिए और आराम कीजिए। देखिए कुंभ राशि के लिए देखिए कैरियर के हिसाब से चलते हैं, तो कैरियर के हिसाब से यह माह आपके लिए ठीक रहेगा, क्योंकि कैरियर में क्या है, अष्टम स्कॉर्पियो राशि है और स्कॉर्पियो में अभी बुध, शुक्र और सूर्य तीन तीन ग्रह बैठे हुए हैं कैरियर के माह के शुरुआत में। माह के प्रारंभ में देखिए तीन ग्रहों का संचरण आपके टेंथ हाउस में हो रहा है, जिससे आपको अच्छी सफलता दिला रहा है। आपके कार्यों में वृद्धि होगी, कार्य क्षेत्र में आपको मान सम्मान मिलेगा। सूर्य की उपस्थिति होने से सरकारी कार्यों से आपको लाभ मिलेगा, सरकार से लाभ मिलेगा, सरकार के कार्य में कोई ठेका वेका सरकारी मिल रहा है तो पैसा मिलेगा, सरकारी नौकरी में तो उन्नति मिलेगी। तो देखिए बड़ी जबरदस्त स्थिति है आपको। बुध और शुक्र वही बहुत बढ़िया लाभ दिलाएंगे, लेकिन तीन तारीख को बुध आ जाएंगे ग्यारहवें भाव में और पाँच दिसंबर को आ जाएंगे शुक्र भी। तो ग्यारहवें भाव में आकर के लाभ भाव में बुध भी आ गए, शुक्र भी आ गए, बहुत जबरदस्त लाभ मिलेगा। उसके बाद पाँच दिसंबर से फिर तो ग्यारहवें भाव से बहुत जबरदस्त, और सूर्य अकेले रह जाएंगे दसवें भाव में, तो अकेले सूर्य फिर और स्ट्रांग लाभ देंगे। और चतुर्थ भाव को भी देखेंगे जहां मंगल बैठे हुए हैं। तो भाई कुंभ राशि वालों, भूमि कारक, भूमि भवन कारक मंगल चतुर्थ भाव में बैठकर मंगल ही मंगल करेंगे और उन पर सूर्य की दृष्टि पड़ रही है, तो आपको बड़ी गाड़ियां, बड़ा बंगला सब कुछ मिलेगा, सुख साधनों का पूरा अंबार लगा रहेगा आपको। तो दसम भाव में भी अच्छे तीन तीन ग्रह और सूर्य सोलह दिसंबर तक, और चतुर्थ भाव में मंगल, भूमि पुत्र मंगल, क्या कहने आपके, बहुत जबरदस्त लाभ दे रहे हैं। धन का लाभ दे रहे हैं, सुख का लाभ दे रहे हैं, सुख भाव से, और सुख साधनों का कोई कमी नहीं होने देंगे।
भाई दसवें भाव पर आपके व्यवसाय में थोड़ा उतार चढ़ाव रह सकता है। मंगल की सातवें भाव पर सेवन दृष्टि आपके व्यवसाय में पार्टनर से पूरा सहयोग दिलाएगी। मंगल भी देख रहे हैं दसम भाव को, तो पूरा लाभ मिलेगा। देखिए आपको व्यवसाय में अच्छी उन्नति होगी, व्यवसाय में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। सेकंड हाउस में क्या है, बृहस्पति बैठे हैं। धन भाव में कुंभ राशि वालों का धन भाव में बृहस्पति धनाधन धन की बारिश करेंगे, सुख की बारिश करेंगे। बृहस्पति के धन भाव में बैठना ही कुंभ राशि के लिए बड़ा जबरदस्त लाभ दिलाएगा। इसलिए कुंभ राशि अरबपति करोड़पति राशि है, क्यों बृहस्पति धन में बैठकर, धन भाव में बैठकर सब तरह से लाभ दिलाएंगे, अच्छे कर्मों से लाभ दिलाएंगे, बुरे कर्मों से नहीं। बृहस्पति अच्छे आमदनी दिलाएंगे और अच्छे कर्मों से दिलाएंगे, मानसिक कार्यों से दिलाएंगे जहाँ बुद्धि का इस्तेमाल होता हो। तो धन का आगमन तो आएगा ही आएगा। देखिए, और ग्यारहवें भाव में जब तीन तीन ग्रह आ जाएंगे दसवें भाव से, तो तीन तीन ग्रह लाभ ही लाभ दिलाएंगे। यानी बृहस्पति धन भाव में लाभ और ग्यारहवें भाव में तीन ग्रह, कितना लाभ मिलेगा। लाभ का मतलब क्या होता है, पैसा ही पैसा आएगा भाई, क्या कहने, धनाधन धन की बारिश हो रही है। तो विभिन्न स्रोतों से धन मिलने वाला है। तो कुंभ राशि जो है इस समय बहुत विकट सफलता पा रही है। सोलह दिसंबर से जब देखिए तीन ग्रहों का योग लाभ भाव में बन जाएगा ना, तो आर्थिक रूप से आपको इतना मजबूत बनाएगा, बहुत ज्यादा मजबूत। तो प्रेजेंट समय की बहुत ही धनवान अरबपति करोड़पति राशि कुंभ राशि है। बृहस्पति के धन भाव से बैठकर और तीन तीन ग्रहों का योग ग्यारहवें भाव में लाभ भाव में बनकर, यानी लाभ ही लाभ, धन ही धन मिल रहा है। तो कुंभ राशि अब नवंबर के अंतिम आठ दस दिन और दिसंबर में पूरा दिसंबर का महीना जो मैं दिसंबर का बता रहा हूँ, तो ये जो है बहुत ही जबरदस्त लाभ पाएगी। दिसंबर में तीन तारीख को बुध भी और पाँच तारीख को शुक्र भी ग्यारहवें भाव में आ जाएंगे और सोलह तारीख को सूर्य भी आ जाएंगे, तो लाभ ही लाभ मिलेगा भाई। लगन के स्वामी शनि का बारहवें भाव में संचरण थोड़ा सा स्वास्थ्य की समस्या तो पैदा करेगा, थोड़ा सा आंखों से संबंधित परेशानी आएंगी, हड्डियों में दर्द रह सकता है। और तीसरे भाव के राहु परिश्रम बहुत अच्छा कराएंगे। व्यायाम आज करते रहिएगा, परिश्रम करते रहिए तो स्वास्थ्य ठीक बना रहेगा। प्राणायाम करिए, मेडिटेशन करिए तो उससे आपको स्वास्थ्य लाभ होगा। पंचम भाव पर तीन तीन ग्रहों की दृष्टि पड़ रही है ग्यारहवें भाव से, तो आपके प्रेम प्रसंगों में सफलता दिलाएगी। पांच दिसंबर से शुक्र जब एकादश में आ जाएंगे और उनकी दृष्टि पंचम में पड़ेगी तो प्रेमियों को पास निकट लाएगी, प्रेम संबंध बढ़ाएगी और लव मैरिज करा सकती है। शुक्र की ग्यारहवें भाव में अवस्थिति पांच दिसंबर के बाद से लाभ ही लाभ कराएगी, प्रेमियों को बहुत सफलता दिलाएगी। रोमांस, जीवन रोमांच से परिपूर्ण रहेगा।
और देखिए पंचम भाव पर तीन तीन ग्रहों की दृष्टि और शुक्र की जबरदस्त, शुक्र का तो प्रेम का देवता भी, प्रेम की देवी वीनस कहा जाता है ना शुक्र को, तो रोमांस तो बहुत बहुत परिपूर्ण रहेगा। विवाहित जीवन में भी आपको थोड़ी समस्याएं आ सकती हैं, क्योंकि फोर्थ हाउस से मंगल की दृष्टि सेवेंथ हाउस पर पड़ रही है, तो घर में थोड़ा सा विवाद तो आ सकता है, शांति भंग हो सकती है। साथ ही साथ बारहवें भाव में शनि थोड़ा खर्चा ज़्यादा करा रहे हैं, इसलिए आपस में कुछ तनाव तो आएगा आएगा। शनि की बारहवें में उपस्थिति और मंगल की थोड़ी सी दृष्टि जो है, एक दो तीन चार, चौथी दृष्टि परिवार में थोड़ा सा तनाव तो पैदा कर सकती है। पारिवारिक जीवन में थोड़ा सा टेंशन तो आएगी आएगी। सेकंड हाउस में बृहस्पति उच्च के होकर धन आगमन तो कराएंगे ही, साथ में परिवार को और भी निकट लाएंगे और परिवार का पूर्ण सहयोग मिलता रहेगा। शनि की दृष्टि भी बृहस्पति पर पड़ रही है, इसलिए बृहस्पति और बलवान हो रहे हैं, तो और धन आएगा। बृहस्पति की शनि की बारहवें भाव से दृष्टि पड़ रही है दूसरे भाव पर कि तीसरी दृष्टि, तो परिवार को भी निकटता आएगी, परिवार में अच्छा संबंध होगा और धन का आगमन होगा। और देखिए धन भाव पर बृहस्पति शनि का असर परिवार में धार्मिक आयोजन कराएगा। और दसवें हाउस से चतुर्थ पर सूर्य बुध और शुक्र का प्रभाव भी रहेगा, कुटुंब भी नजदीक आएगा। तो एकादश में जब ये ग्रह पहुंच जाएंगे तो फिर पंचम में लाभ कराएंगे, प्रेम प्रसंगों में लाभ कराएंगे। और तीसरे भाव से राहु भी भाई बहनों के से सहयोग कराएंगे। कुंभ राशि के लिए दिसंबर का महीना बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत जबरदस्त रहेगा। और आप और अच्छा बनाना चाहते हैं तो उपाय करिए, क्या शनि के उपाय करिए। शनि का उपाय है पीपल पर शाम को शनिवार को दिया जलाइए, चींटियों को थोड़ा आटा चीनी मिला के आटा खिलाइए। और देखिए मंगल को हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए, ओम हंग हनुमते नमः का बीज मंत्र का जाप कीजिए, ओम हंग हनुमते नमः, ओम हनुमता रुद्रात्मका ओम पट मंत्र का जाप कीजिए। हनुमान चालीसा का पाठ तो नियमित करिए आप, तो बहुत जबरदस्त रहेगा। तो मैं तो मैं यहाँ विराम ले रहा हूँ। नमस्कार।